नमस्कार दर्शक मित्रों, आज के वीडियो में एक बहुत ही बेहतरीन स्मॉल कैप टेक्नोलॉजी कंपनी के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, छोटी साइज की कंपनी है, तकरीबन 1950 करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप है। और दोस्तों, ये कंपनी यहां से आने वाले 3 से 5 साल के अंदर आपको 300 से 500% रिटर्न भी बना के दे सकती है। शेयर का करंट भाव है तकरीबन 330 रुपये का और कंफर्टेबल वैल्यूएशन पे कंपनी करंटली मार्केट में ट्रेड करी है। 14 के पी पे कंपनी करंटली ट्रेड करी है। 29 करोड़ का शेयर कैपिटल है, फेस वैल्यू 5 है, जिसमें से प्रमोटर के पास ही तकरीबन 71% हिस्सेदारी है। तो दोस्तों, वीडियो में हम इस कंपनी के बारे में डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे, कंपनी के अलग-अलग सर्विस के बारे में चर्चा करेंगे, इसके साथ-साथ कंपनी के फाइनेंशियल के बारे में, कंपनी के लीडरशिप के बारे में भी वीडियो में चर्चा करेंगे। और वीडियो के अंत में आने वाले समय के अंदर इस कंपनी के लिए कहां-कहां ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी बन सकती है उसके बारे में भी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आप सभी से मैं एक अनुरोध करूंगा कि आप हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, कंपनी के बिजनेस को समझिए और उसके बाद ही आप निवेश कीजिए। और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के साथ, परिवारजनों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। दोस्तों, हम कंपनी के बारे में जानकारी प्राप्त करें उससे पहले आपको बताना चाहेंगे, फ्रंट पेज में आप हमारी स्टॉक एडवाइजर की service power my portfolio avail कर सकते हैं। सिर्फ 99 रुपीज़ पर मंथ की फी पे करके आप ये सर्विस ले सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में हमने प्रोवाइड की है। तो दोस्तों, आज की जो हमारी कंपनी है, इस कंपनी का नाम है Datamatics global solution limited. दोस्तों, अपने सेगमेंट की बहुत ही बेहतरीन कंपनी है और एक बहुत ही नीश एरिया में कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपांड करी है। तो वीडियो में हम डेटामेटिक्स के बिजनेस को डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। हमारे रिसेंट 7 IT stock के वीडियो में भी हमने ये कंपनी आपको रिकमेंड की थी, वो वीडियो भी आप जरूर देखिए, उसके लिंक भी हमने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की है। तो चर्चा करते हैं दोस्तों Datamatics global service limited company के बारे में। 1987 से ये कंपनी कार्यरत है, तो अपने सेगमेंट की तकरीबन 35 साल पुरानी कंपनी है। IT, BPM, engineering and big data analytics segment में कंपनी अपने आईटी सॉल्यूशन अपने क्लाइंट को ऑफर करती है। कंपनी के की फोकस एरिया है दोस्तों डिजिटल Transformation, जो करंटली ग्लोबल एक बहुत बड़ी थीम है डिजिटल की, उसमें ये कंपनी भी अपना बहुत ही बड़ा, अगर आप देखें, बिजनेस रखती है। उसके बाद इंटेलिजेंट Automation, दोस्तों ये कंपनी Automation सेगमेंट में कई प्रकार के, अगर आप देखें, सॉल्यूशन अपने क्लाइंट को ऑफर करती है। Automatic Fare Collection, दोस्तों अगर आप देखें कई सारे जो ट्रांसपोर्टेशन सेगमेंट होते हैं, मेट्रो होते हैं, वहां पे Automatic Fare Collection का सिस्टम होता है और वहां पर ये कंपनी अपने आईपी प्रोडक्ट सप्लाई करती है। भारत में और विदेशों में कई जगह पे कंपनी के Automatic फेयर कलेक्शन के सॉफ्टवेयर लगे हुए हैं, तो वहाँ से भी कंपनी को ये फ्यूचर में भी बड़ी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। दोस्तों कंपनी ने खुद के कई प्रकार के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोडक्ट्स तैयार किए हैं, जिसमें इनके अगर आप देखें true cap, true bot, I P M, true B I, true A I, true fare जैसे अलग अलग इनके आईपी प्रोडक्ट है। और अगर आप देखें इनका यहाँ से बहुत ही बड़ा फ्यूचर में मार्केट बन सकता है। डिटेल में इनके बारे में हम थोड़ी देर में चर्चा करेंगे। दोस्तों तकरीबन 200 जितने कस्टमर हैं डेटामेटिक्स ग्लोबल के, उसमें अगर आप देखें 25 कंपनी की ऑफिस है डोमेस्टिक और 25 अगर आप देखें 22 ऑफिस कंपनी की ओवरसीज मार्केट के अंदर भी है। और दोस्तों कंपनी खुद के डेटा लैब्स भी रखती है, जहां पे कंपनी करंटली अगर आप देखें AI and cognitive science, robotic process automation, A R and V R जैसे अलग अलग सेगमेंट में अपना करंटली फोकस कर रही है। तो यहाँ पे भी कंपनी आगे जाके कई प्रकार के नए इनोवेटिव सर्विस और प्रोडक्ट ला सकती है। जानकारी प्राप्त करें कंपनी के अलग अलग सर्विस के बारे में, तो दोस्तों कंपनी कई सारे सेगमेंट को अपनी सर्विस प्रोवाइड करती है। टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन, यहाँ पे company application development, cloud service, digital experience, robotic test automation और अगर आप देखें दूसरे भी कई प्रकार के इंटेलिजेंट प्रोसेस ऑटोमेशन और अलग अलग प्रकार के अगर आप देखें हाइपर ऑटोमेशन के सर्विस अपने क्लाइंट को कंपनी टेक्नोलॉजी सेगमेंट में प्रोवाइड करती है। उसके बाद कंपनी अगर आप देखें बिजनेस प्रोसेस ऑटोमेशन मैनेजमेंट में भी अपनी सर्विस प्रोवाइड करती है, जहां पे company finance and accounting, customer management, banking process management, insurance process management, publishing, retail, e commerce जैसे अलग अलग सेगमेंट में अपनी सर्विस प्रोवाइड करती है। यहाँ पे इनकी जो आईपी प्रोडक्ट है जैसे कि true cap, true bot, IPM जैसे प्रोडक्ट काम आते हैं। उसके बाद कंपनी अगर आप देखें दूसरे भी कई सारे सेगमेंट में सर्विस ऑफर करती है। इंजीनियरिंग सर्विस में कंपनी ऑटोमेटेड फेयर कलेक्शन जिसके बारे में हमने चर्चा की, internet of thing, point of sale and ATM solution और सेल्फ सर्विस टर्मिनल जैसे अलग अलग सेगमेंट में अपनी इंजीनियरिंग सर्विस प्रोवाइड करती है। ट्रू फेयर इनका आईपी बेस्ड प्रोडक्ट है। बिग डेटा एंड एनालिटिक्स, यहाँ पे company research and analytics, advance analytics and data science, business intelligence and data visualisation और अगर आप देखें बिग डेटा और डेटा लेक्स जैसे अलग अलग सेगमेंट में अपने big data analytics service provide करती है। इनका यहाँ पे आईपी प्रोडक्ट है जिसका नाम है ट्रू बी आई। दोस्तों कंपनी मल्टीपल इंडस्ट्री को अपने सर्विस ऑफर करती है, जहां पे बैंकिंग एंड फाइनेंशियल एक बहुत बड़ा कंपनी का सेगमेंट है। उसके बाद health care, insurance, retail and e commerce, transportation, manufacturing and logistic, travel, market research, education जैसे अलग अलग इंडस्ट्री को कंपनी अपने सर्विस ऑफर करती है और मल्टीपल इंडस्ट्री में कंपनी कई बड़े बड़े क्लाइंट भी रखती है। दोस्तों कंपनी के आईपी प्रोडक्ट के बारे में जानकारी प्राप्त करें तो डेटामेटिक ट्रू बॉट ये इनका Robotic process automation का सॉल्यूशन है, कंपनी का आईपी प्रोडक्ट है। यहाँ पे कंपनी के पास प्रोडक्ट का इंटेलेक्ट प्रॉपर्टी राइट है। डेटामेटिक ट्रू कैप ये इनका data capture with AI and ML related product है। उसके बाद Datamatic true fare automatic fare collection के लिए कंपनी ने ये अपना आईपी प्रोडक्ट डेवलप किया है। Datamatic digital workspace, dynamic digital workspace के लिए कंपनी ने ये अपना प्रोडक्ट तैयार किया है। उसके बाद अगर आप देखें कंपनी ने ट्रू बी आई, ये इनका business intelligence and data visualisation का आईपी प्रोडक्ट है। डेटामेटिक्स ट्रू ए आई इनका text analytics and pattern detection का प्लेटफॉर्म है। उसके बाद Datamatics trade finance smart business acceleration के लिए इनका ये प्रोडक्ट काम आता है। और Datamatic I P M end to end automation for workforce management में इनका ये प्रोडक्ट काम आता है। दोस्तों कंपनी की जो आईपी प्रोडक्ट है यहाँ पे कंपनी के लिए फ्यूचर में बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। कुछ ही ऐसी कंपनियां हैं, छोटी साइज की कंपनियां जो खुद के आईपी प्रोडक्ट रखती है और धीरे-धीरे कंपनी यहाँ पे और भी नए सॉल्यूशन ऑफर कर रही है, जिसके माध्यम से कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपांड कर सकती है। और यहाँ से दोस्तों कंपनी का इन आईपी प्रोडक्ट्स के माध्यम से अपना मार्जिन भी कंपनी इंप्रूव कर सकती है। तो आने वाले समय में इस कंपनी का पी री रेटिंग डेफिनेटली हो सकता है। दोस्तों इंटेलिजेंट Automation प्लेटफॉर्म, इनका ये एक पूरा का पूरा प्लेटफॉर्म है। ये अगर आप देखिए कंपनी का जो ट्रू AI बेस्ड प्लेटफॉर्म है, जिसके माध्यम से कंपनी जो अपने अलग-अलग आईपी प्रोडक्ट है उनके माध्यम से एक इंटेलिजेंट Automation प्लेटफॉर्म अपने क्लाइंट को प्रोवाइड करती है। उनके अलग-अलग अगर आप देखिए जो उनके रिक्वायरमेंट होते हैं उनके लिए कंपनी ये इंटेलिजेंट Automation प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है। AI, machine learning, natural language processing जैसे अलग-अलग मॉडल के माध्यम से कंपनी ने ये पूरा का पूरा अपना इंटेलिजेंट Automation प्लेटफॉर्म तैयार किया है। ये मार्केट तकरीबन आने वाले पाँच सालों के अंदर 46 यूएसडी बिलियन का मार्केट बन जाएगा। तकरीबन उन्नीस परसेंट के सीएजीआर से ये इंटेलिजेंट Automation प्लेटफॉर्म का मार्केट ग्रो कर रहा है, जहां पे कंपनी अपना ये सॉल्यूशन अपने कई सारे क्लाइंट को ऑफर करती है। दोस्तों कंपनी के रेवेन्यू मिक्स के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं तो यहाँ पे अगर आपके बी एफ एस आई, यहाँ से तकरीबन 32% कंपनी का रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन आता है। Q three F Y twenty two का ये डेटा है। उसके बाद एजुकेशन एंड पब्लिशर सेगमेंट से भी तकरीबन कंपनी के रेवेन्यू में 23% कंट्रीब्यूशन आता है। टेक्नोलॉजी और कंसल्टेंसी सेगमेंट से 17% का कंट्रीब्यूशन आता है। मैन्युफैक्चरिंग एंड लॉजिस्टिक सेगमेंट से 9%, रिटेल से 7 और अगर आप देखें दूसरे कुछ सेगमेंट से भी कंपनी का थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन आता है। तो बी एफ एस आई, एजुकेशन इनके बड़े वर्टिकल है और आगे भी यहाँ से कंपनी को बेहतरीन बिजनेस मिलते रहेंगे। जियोग्राफी वाइज चर्चा करें तो यूएसए इनका सबसे बड़ा सेगमेंट है, तकरीबन 52% वहां से रेवेन्यू आता है। उसके बाद इंडिया से भी तकरीबन 28% और यूके और यूरोप से तकरीबन 16% कंपनी का रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन आता है। दोस्तों कंपनी के जो फाइनेंशियल है पिछले तकरीबन 10 सालों में 15.4% के सीएजीआर से कंपनी का रेवेन्यू ग्रो किया है और पिछले तकरीबन 10 सालों में कंपनी का प्रॉफिट भी तकरीबन 15% के सीएजीआर से ग्रो किया है। और अगर आप देखें एफ वाई ट्वेंटी वन में कंपनी ने 84 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट किया था। तो अभी भी अगर आप देखें कंपनी यहाँ से भी अपना मार्जिन भी इंप्रूव कर सकती है। धीरे धीरे कंपनी अपने लेजेसी बिजनेस से मूव करके एक नए इनोवेटिव डिजिटल सॉल्यूशन में अपने बिजनेस को एक्सपांड करी है, जहां पे कंपनी के लिए बेहतरीन मार्जिन भी मिल सकते हैं।
दोस्तों कंपनी की लीडरशिप भी अपने इंडस्ट्री में बड़ा एक्सपीरियंस रखती है, उसके बारे में थोड़ी देर में चर्चा करते हैं। सबसे पहले दोस्तों रिसेंटली ही कंपनी ने कई सारे नए डील विन किए हैं, तो उसके बारे में चर्चा करें तो national capital regional transportation corporation, यहाँ से कंपनी के जो Automatic Fare कलेक्टर है उसके लिए कंपनी को ये एक बड़ा ऑर्डर मिला है। दिल्ली मेरठ रूट के लिए कंपनी को ये ऑर्डर मिला हुआ है, तो वहाँ पे इनके ये Automatic Fare Collection के सिस्टम लगेंगे। उसके बाद रेल विकास निगम से भी कंपनी को इनके Automatic Fare Collection के लिए बड़ा ऑर्डर मिला हुआ है कोलकाता मेट्रो के लिए। तो दोस्तों भारत में मेट्रो भी बड़ा डेवलप हो रहा है, तो वहाँ पे कंपनी का जो ये Automatic Fare Collection का सिस्टम है, जो कंपनी का आईपी प्रोडक्ट है, तो वहाँ पे कंपनी के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी इंडियन मार्केट में बन सकती है। इसके अलावा कंपनी को यूएस एक एक ग्लोबल प्लेयर से भी बड़ा ऑर्डर मिला है। इसके साथ साथ कंपनी अगर आप देखें तो मिडल ईस्ट के एक बैंक के साथ भी कंपनी ने रिसेंटली बड़ी डील विन की है, जहां पे कंपनी उनके लेजेसी बिजनेस को डिजिटल करेगी आने वाले कुछ समय के अंदर। इसके साथ साथ कंपनी को दूसरे भी कुछ बड़े ऑर्डर मिले हुए हैं, तो कंपनी ने रिसेंटली भी कई बड़ी बड़ी डील विन की है, जिसका फायदा आपको आने वाले समय के अंदर कंपनी के बैलेंस शीट में देखने को मिल सकता है। दोस्तों कंपनी के जो फाउंडर हैं वो है डॉक्टर ललित एस कंडोरिया। वो अगर आप देखें इंडस्ट्री का बहुत ही बड़ा एक्सपीरियंस रखते हैं। कंपनी अगर आप देखें इन्होंने तकरीबन 1975 में इस कंपनी की स्थापना की थी। उससे पहले दोस्तों इन्होंने टीसीएस के फाउंडेशन में भी अपना रोल अदा किया है। आईआईटी से इन्होंने अपना अगर आप देखें डिग्री ली है। इसके साथ साथ एमआईटी से भी इन्होंने अगर आप देखें तो पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है। तो कम इनके पास डीप एक्सपीरियंस है इंडस्ट्री का और उसका फायदा कंपनी को मिलता रहता है। इसके साथ साथ दोस्तों कंपनी के जो currently vice chairman and CEO हैं वो भी अगर आप देखें बेहतरीन अपने इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस रखते हैं। और अगर आप देखें वो नैसकॉम के भी अगर आप देखें रीजनल काउंसिल के चेयरमैन रह चुके हैं और इनके पास भी अगर आप देखें कई सारे अगर आप देखें सेगमेंट का एक्सपीरियंस है, तो इसका फायदा भी कंपनी को डेफिनेटली मिलता है। आने वाले समय के अंदर इस कंपनी के लिए कहां कहां ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी बन सकती है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करें तो दोस्तों करंटली जो कंपनी का फोकस है वो फास्ट ग्रोइंग डिजिटल स्पेस में है। Cloud, mobility, robotic, digital process automation और एआई सेगमेंट में कंपनी अपना फोकस कर रही है। यहाँ पे कंपनी नया टेक्नोलॉजी भी डेवलप कर रही है और ये एक फास्ट ग्रोइंग ग्लोबल वर्टिकल है जहाँ पे कंपनी का करंट फोकस है और यहाँ पे कंपनी के लिए फ्यूचर में बड़ी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। रिसेंटली ही कंपनी ने एफ वाई ट्वेंटी वन में AI enable true cap plus IDP solution launch किया है, जो अगर आप देखें आने वाले समय के अंदर कंपनी के लिए बेहतरीन साबित रहता है। इसको अगर आप देखें एक मेजर कंटेनर का अवार्ड भी मिला हुआ है। एवरेस्ट ग्रुप एक बहुत बड़ा ग्रुप माना जाता है आईटी सेगमेंट के लिए, ये कई करे कई बड़े बड़े सॉफ्टवेयर को अवार्ड प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे स्टार परफॉर्मर और मेजर कंटेनर का इनको ये अवार्ड मिला हुआ है इनके एक प्रोडक्ट को, तो वो भी अगर आप देखें ग्लोबल स्केल पे कंपनी अपने ये प्रोडक्ट को लेके जा रही है।
दोस्तों यहाँ से कंपनी क्रॉस सेलिंग और अपस्केलिंग करेगी अपने अलग अलग प्रकार के, अगर आप देखें क्लाइंट्स के साथ, वहाँ पे क्लाइंट के कई सारे बिजनेस प्रोसेस में कंपनी के कई सारे प्रोडक्ट काम आ सकते हैं, कई सारे सॉल्यूशन काम आ सकते हैं। तो यहाँ पे कंपनी सेम क्लाइंट से भी ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस आगे जाके ला सकती है, तो उसकी कोशिश भी कंपनी कंटिन्यूसली जारी रखती है। दोस्तों रिसेंटली तकरीबन डेढ़ साल पहले कंपनी ने अपनी एक सब्सिडी कंपनी जो नॉन कोर बिजनेस था उसको सेल किया था, वहां से कंपनी को बड़ा कैश भी मिला हुआ है। कंपनी के बैलेंस शीट में तकरीबन 372 करोड़ का कैश भी अवेलेबल है। तो कंपनी के पास तगड़ा कैश पड़ा हुआ है जिसको कंपनी यहां से आने वाले समय के अंदर नए एक्वाजिशन के लिए यूज कर सकती है या फिर कंपनी बायबैक या डिविडेंड भी बढ़ा दे सकती है। तो दोस्तों एक बेहतरीन यूनिक कंपनी है, छोटी कंपनी है, कंफर्टेबल वैल्यूएशन पर ये कंपनी करंटली ट्रेड करी। करंटली अगर आप देखें आईटी सेक्टर का वैल्यूएशन तकरीबन 25-30 के पी के आसपास पहुंच चुका है, जहां पे आपको ये एक बेहतरीन कंपनी 14 के पी पे मिल रही है। दोस्तों ये कंपनी यहां से अपना ईपीएस तो ग्रोथ करेगी ही करेगी, इसके साथ साथ कंपनी का जो पी है वो भी री रेट हो सकता है। 14 का पी अगर 30 पे जाता है तो ऑटोमेटिकली आपका शेयर का प्राइस डबल हो जाता है। इसके साथ अगर अर्निंग ग्रोथ भी आती है तो एक बहुत ही बड़ा multibagger वो शेयर बन सकता है। तो ये एक ऐसी कंपनी है जो यहाँ से पीई ग्रोथ और ईपीएस ग्रोथ दिखाने का पोटेंशियल रखती है। तो आप डेटामेटिक ग्लोबल सर्विस लिमिटेड में यहाँ पे निवेश कर सकते हैं। 300-340 की रेंज में आप इसमें निवेश कर सकते हैं और आपका एटलीस्ट टाइम फ्रेम 2 साल से ऊपर का रहना चाहिए। यहाँ पे कोई टारगेट नहीं दे रहे हैं, एटलीस्ट 2 साल के लिए आपको कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में रखना है। तो ये कंपनी multibagger आपको रिटर्न बना के दे सकती है। दोस्तों इसके साथ साथ आपको हम बताना चाहेंगे, फ्रंट पेज में हमने एक ऑनलाइन लर्निंग कोर्स तैयार किया है जिसका नाम है Learn To Earn. कैसे आप इक्विटी मार्केट से बड़ी वेल्थ बना सकते हैं उसके ऊपर हमने ये एक वीडियो कोर्स आपके लिए तैयार किया है। सिर्फ 249 के प्राइस में आप एक कोर्स ले सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में हमने प्रोवाइड की है। दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा उसके बारे में कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। एक बेहतरीन अननोन कंपनी है तो वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, परिवारजनों के साथ और दूसरे इन्वेस्टर के साथ। और अगर आपने दोस्तों अब तक investment mantra को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you for watching.